नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ श्वेता। JDU कार्यालय में राष्ट्रीय परिषद की बैठक चल रही है। बता दें कि JDU के सारे नेता वहां पे मौजूद हैं और सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या एक बार फिर Lalan Singh को ही राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर चुना जाएगा। हमारे सहयोगी अविनाश जुड़े हुए हैं, वहां JDU कार्यालय में मौजूद हैं। आइए उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ चल रहा वहां पे उस बैठक में। हेलो, हाँ अविनाश जी, बताइए हमें क्या कुछ चल रहा है JDU कार्यालय में।
देखिए श्वेता, आज JDU कार्यालय में कर्पूरी सभागार में राष्ट्रीय परिषद की बैठक है, जिसमें JDU के तमाम नेता यहाँ पर मौजूद हैं और बहुत सारे नेता अभी आने वाले हैं। आपको हम बता दें कि साढ़े तीन बजे का समय दिया गया है, जब नीतीश कुमार यहाँ स्वयं आएंगे और वो इस राष्ट्रीय परिषद बैठक का अध्यक्ष अध्यक्षता करेंगे। उनके नेतृत्व में ही ये काम होगी। और इस अभी से एक घंटा पहले यहाँ पे राष्ट्रीय पदाधिकारी का भी बैठक हुआ, जिसमें Lalan Singh जो JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने तमाम बातों पे चर्चा की और बैठक की समीक्षा की।
अच्छा, तो आप हमें बताएं कि कौन-कौन से नेता मौजूद है, क्योंकि आपने बताया कि आपके कुछ मंत्रियों और नेताओं से बात हुई है, तो कौन-कौन से नेता मौजूद है वहां, क्योंकि अभी नीतीश कुमार तो आए नहीं है वहां।
हाँ बिल्कुल, अभी सभी लोग जितने भी यहाँ पे नेता, जो भी तमाम नेता हैं JDU के, वो सिर्फ यही उसी इंतजार में है कि कब नीतीश कुमार आए, क्योंकि नीतीश कुमार के आते ही ये कार्यक्रम शुरू होगा। और हमने अभी कुछ प्रवक्ता थे, उनसे बात किया और उनसे जायजा ली कि क्या कुछ होने वाला। और क्योंकि हाल ही में जो कुडनी में जो उपचुनाव हुआ, इसमें अब JDU को हार का सामना करना करना पड़ा। ऐसे में जो तमाम लोग हैं, जो कार्यकर्ता हैं, उन्होंने बताया कि हाँ, चूक कहाँ पे हुई है, इसको लेकर आज वही सब चीज़ का हम लोग समीक्षा बैठक में बात करेंगे। और साथ ही राष्ट्रीय परिषद का बैठक है तो जरूर Lalan Singh की तरफ Lalan Singh की तरफ सबकी निगाहें होगी, आखिर फिर से किसे राष्ट्रीय अध्यक्ष की वो ताज मिले।
तो आपको क्या लगता है, मंत्रियों और नेताओं से बात करके क्या कुछ पता चल रहा है? लग रहा है कि क्या एक बार फिर Lalan Singh को ही इस राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर चुना जाएगा?
देखिए श्वेता, ये साफ है कि जितना भी जितने भी मंत्री और नेता और जितने भी प्रवक्ता यहाँ पे जिन्हों से हमने जुड़ने की कोशिश की, और जो Lalan Singh का एक अपना विचार है, क्योंकि नीतीश कुमार से काफी करीब रहे हैं वो और काफी करीबी नेता माने भी जाते हैं, और नीतीश कुमार बहुत भरोसा करते हैं Lalan Singh पे, और जिस तरीके से लोगों पे चेहरे पे मुस्कुराहट मुस्कुराहट देखने को मिल रही है, और Lalan Singh ने जो काम करके दिखाया है, तो उससे और लोगों से जो मैंने बात किया है, तो उससे ये जाहिर हो रहा है कि आखिर ताजपोशी फिर से Lalan Singh को ही मिलने वाली है।
अच्छा, और क्या कुछ प्रक्रिया है जिससे पता चलता है कि जी हम Lalan Singh या किसी और को भी राष्ट्रीय अध्यक्ष चुन रहे हैं? आप हमें इसकी जानकारी दें थोड़ी।
बिल्कुल श्वेता, आप देखिए क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे तैयारी है और जिस जितने तमाम लोग यहाँ पे हैं वो साफ तौर पे जिनसे भी हम जुड़ने की कोशिश किए उनका जो एक इशारा रहा कहीं ना कहीं Lalan Singh की तरफ ही रहा और उन्हें साफ किया कि हमें आशा है कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष फिर से Lalan Singh ही बनने जा रहे हैं। ऐसे में अब क्योंकि अब ये तब क्लियर होगा या फिर तब ये सामने आएगा क्योंकि जब प्रस्ताव को पारित किया जाएगा, क्योंकि Lalan Singh अगर आखिर फिर से अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं तो वो तभी बनेंगे जब उनकी मंत्री, JDU के जितने भी नेता हैं, मंत्री हैं और संगठन के जितने भी लोग हैं, जब सब कोई अपना सहमति Lalan Singh की तरफ देंगे तो वो फिर से राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे। ये तो देखने की बात है कि आखिर जब प्रस्ताव पारित हो जाए तो क्या सामने आता है। लेकिन जिस जो यहाँ पर प्रक्रिया है और जो भी आ, हमने बात करने की कोशिश की है और जो जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं, तमाम JDU के कार्यकर्ता, कई JDU के नेता, उनसे यही साफ हो रहा है कि एक बार फिर से Lalan Singh ही राष्ट्रीय अध्यक्ष के दावेदार बनने जा रहे हैं।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया अविनाश हमसे जुड़ने के लिए, धन्यवाद। तो आपने सुना हमारे सहयोगी अविनाश कह रहे हैं कि लोगों के चेहरे पे कहीं ना कहीं मुस्कुराहट है और एक तरफ से इशारा दे रहे हैं कि Lalan Singh ही एक बार फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाएंगे। उन्होंने बताया कि सारे नीतीश कुमार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के काफ़ी करीबी हैं Lalan Singh, तो हो सकता है एक बार फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष का सारी जिम्मेदारी उसकी सौंपी जाएगी Lalan Singh को ही। ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, हम पल पल की खबर आपको देते रहेंगे। धन्यवाद।